नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। तो दोस्तों, आप लोगों ने कुछ दिन पहले एक न्यूज़ सुना होगा कि टफ्ट्स यूनिवर्सिटी और अन्य यूनिवर्सिटी ने मिलकर दुनिया के पहले Living Robots बनाए थे और इनका ही नाम xenobot दिया गया था। तो अब नई न्यूज़ आ रही है जिसके मुताबिक नए रिपोर्ट्स हैं, अब ये xenobot Reproduce करने लगे हैं। तो न्यूज़ में अगर आप देखें तो क्या है, पुरानी न्यूज़ जैसा आपको मालूम है, वर्ल्ड्स फर्स्ट Living Robots बनाए गए थे, अब ये Reproduce करने लगे हैं। Now they can reproduce. तो आप देख सकते हैं ये करीबन 2020 की न्यूज़ थी, पहला Living Robot बनाया गया था जो कि सेल्फ हील करते, सेल्फ हील करने में सक्षम robots थे। तो फ्रॉग के स्टेम सेल से बनाया गया था इनको, अब ये Reproduce कर रहे हैं। तो आज की इस क्लास में इसी टॉपिक पर हम चर्चा करने वाले हैं, आखिरकार ये xenobot क्या कर रहे हैं, Reproduce करने का मतलब क्या है। तो इससे पहले आगे बढ़े, आज का सवाल आप देख सकते हैं। तो विथ रेफरेंस टू xenobots दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है इनमें से कौन सा ट्रू है। तो दोस्तों, मेरा नाम Kinjal Choudhary है और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Pathfinder पर। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के बाद आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। इसके सिवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शो मोर में अगर आप देखें तो आपको एक लिंक मिलेगा। तो उस सेक्शन में अगर आपके मन में एक फॉर्म है तो उसको आप फिल कर सकते हैं। अगर आपको लोन लेना है या अन्य कोई भी Subscription रिलेटेड क्वेरी है तो मैं और मेरी टीम आपसे ज़रूर संपर्क करेंगे। तो दोस्तों xenobots की बात करते हैं तो आखिरकार ये हैं क्या। तो xenobots अगर आप देखें तो इनका नामकरण हुआ है African Clawed Frog के ऊपर, Xenopus laevis। तो ये एक सिंथेटिक ऑर्गेनिज्म है xenobots, जिसमें इस Clawed Frog Xenopus laevis का के अलग-अलग biological tissues namely skin cells and heart muscle cells इनका इस्तेमाल किया जाता है। और इसके बाद ये जो सेल्स हैं, ये जो कलेक्शन ऑफ सेल्स हैं, ये इस प्रकार से मूव करने में सक्षम है। तो इसको डिजाइन किया गया था टफ्ट्स यूनिवर्सिटी और यूनिवर्सिटी ऑफ वेरमोंट के रिसर्चर्स के द्वारा, और इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया गया है कि किस प्रकार से इन सेल्स को अरेंज किया जाए सो that ये मूविंग स्ट्रक्चर्स में बने जो कि खुद को हील कर सके और एक दूसरे के साथ कोऑपरेट भी कर सके। तो अगर हम xenobots देखें तो ये एक मिलीमीटर से भी छोटे साइज के होते हैं। जैसा आप लोगों ने शायद बचपन में पैकमैन जैसा गेम खेला हो तो कुछ उस प्रकार के ही स्ट्रक्चर आपको देखने मिलेंगे। तो पैकमैन जैसे स्ट्रक्चर हैं, वन मिलीमीटर से भी छोटे, point zero three nine inches से भी कम वाइड होते हैं, और इनमें बस दो सेल होता है, स्किन सेल और हार्ट मसल सेल। तो इन स्किन सेल और हार्ट मसल सेल को फ्रॉग के एम्ब्रियो से हार्वेस्ट किया जाता है। कौन से फ्रॉग से? तो African clawed frog Xenopus laevis का इस्तेमाल किया गया है, उसी के एम्ब्रियो से इन स्टेम सेल्स को हार्वेस्ट, स्टेम सेल्स को निकाला जाता है और उससे skin cell and heart muscle cells को हार्वेस्ट किया जाता है। तो ये xenobots अगर आप देखें तो सेल्फ हील प्रॉपर्टी रखते हैं, तो डैमेज हो जाए अगर इनमें कुछ भी कटे वटे तो ये अपने आप को जोड़ सकते हैं। वैसे ये मेमोरीज भी रिकॉर्ड कर सकते हैं और एक दूसरे के साथ ग्रुप में काम भी करने में सक्षम है। इसके सिवा ये अपने सराउंडिंग्स के इंफॉर्मेशन को भी स्टोर करते हैं। तो ये मूव करते हैं सीलिया लाइक हेयर पार्टिकल्स जो कि इनके सरफेस पर प्रेजेंट होता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस प्रकार से ये जो नीचे वाला पार्ट है इसके सेल में, तो ये जो अरेंजमेंट है ये एआई के द्वारा किया गया है। तो सुपर कंप्यूटर का इस्तेमाल किया गया जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा इनको खुद से अरेंज किया गया। तो इन सेल्स में जो नीचे वाला पार्ट है दोस्तों, जो आप रेड कलर में देख रहे हैं, वो हार्ट सेल्स हैं जो कि कॉन्ट्रैक्ट एक्सपैंड करते हैं। तो इस प्रकार से ये सेल्स का जो कलेक्शन है ये चलने में सक्षम होता है। और ऊपर वाला पार्ट आप देखें तो ये नॉर्मल स्किन सेल है। तो अगर हम न्यू डिस्कवरी की बात करें, आखिरकार ऐसा क्या नया हो गया है xenobots में जो कि न्यूज बना रहा है, तो वो ये है कि जो रिपोर्ट आई है टफ्ट्स एंड हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के रिसर्चर्स के द्वारा, उनका कहना है कि ये जीनोबॉट अब सेल्फ रेप्लिकेट करने में, स्पॉन करने में सक्षम है। तो इससे पहले मैं कहूँ रिप्रोड्यूस कर पा रहे हैं, आपको ऐसा अगर आपके मन में आशंका है क्या ये स्टेम सेल सब फ्रॉग में तब्दील हो जाएंगे? जी नहीं, ये फ्रॉग्स नहीं बन रहे। तो जब हम कहते हैं रिप्रोड्यूस कर रहे हैं, मतलब क्या हो रहा है कि इस प्रकार से ये जो आपको इमेज दिख रही है, यहाँ पे आप जो देख रहे हैं वीडियो, तो ये जो मूविंग स्ट्रक्चर है ये xenobots हैं और इनको पेट्री डिश में बहुत सारे स्टेम सेल्स के साथ छोड़ दिया गया। तो धीरे धीरे ये क्या करते हैं, ये स्टेम सेल्स को जमा करने लगते हैं, इनको पाइल अप करने लगते हैं। पाइल अप करके ये इस प्रकार का एक्यूमुलेट करते जाते हैं और धीरे धीरे ये पाइल बड़ा होता जाता है, बड़ा होता जाता है। और अगर सही कंडीशन रही तो ये पाइल जो बड़ा हो जाता है, कुछ टाइम बाद ये पाइल भी अपने आप में मूव करने में सक्षम हो जाता है और ये भी xenobots की तरह मूव करना शुरू कर देता है। तो इस प्रकार से xenobots नए स्टेम सेल्स के साथ अगर रहें तो वो नए xenobots बनाने में सक्षम है। तो इससे पहले आपके मन में ख्याल आए क्या ये अब बढ़ते जाएंगे, बनते जाएंगे, नहीं, इनको डिस्ट्रॉय कर दिया गया है। हाँ, जहां तक बात है इन xenobots की भी अगर हम बात करें तो ये थर्ड जनरेशन तक नहीं जा रहे, मतलब कि ये जो स्टेम, ये जो स्टेम सेल्स के को जमा करके पाइल जो बना हुआ है ये वीक है, ये इतने मजबूत नहीं है कि ये वापस से इतनी तेजी से मूव करें और नए स्टेम सेल्स से वापस और xenobots बना दें। तो इस वक्त ये इतने सक्षम नहीं हुए हैं, बट एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन बन रही है, भले दूसरे से तीसरी नहीं बन रही। तो इस वक्त ये हमें पता चला है। तो अगर हम xenobots की बात करें तो इनका कहाँ पे इस्तेमाल हो सकता है, क्यों ये इतना रिवोल्यूशनरी माना जा रहा है, तो सबसे पहले तो अगर आप देखें तो टारगेटेड ड्रग डिलीवरी में इसकी बहुत ज्यादा यूज होगी, क्योंकि फ्यूचर में जीनोबॉट को हम प्रोग्राम कर सकते हैं यूजिंग ह्यूमन पेशेंट्स खुद के स्टेम सेल्स से, और खुद के स्टेम सेल्स से उनको हम प्रोग्राम करेंगे। तो इस प्रकार से जब आर्टरी में, एक आपको एप्लीकेशन बता रहा हूं, जिस प्रकार से आप आर्टरी में देख सकते हैं इस प्रकार से प्लाक जम जाता है। तो ये प्लाक क्या करता है, ब्लड फ्लो को रिस्ट्रिक्ट करता है और फिर स्ट्रोक आने की संभावना बढ़ जाती है। तो इन xenobots को ह्यूमन के ही पेशेंट के सेल से बनाया जाया जा सकता है, जिसको प्रोग्राम कर सकते हैं कि वो प्लाक को इस प्रकार से क्लीन करता जाए। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे जमा कर रहा है, जमा कर रहा है, सारे के सारे कलेक्शन को जमा करके धीरे धीरे साफ करके सबको एक बड़ा सा कोएगुलेट करके बना देता है, बड़ा सा मास। तो उस प्रकार से इसको अरेंज कर सकते हैं कि सारे के सारे प्लाक को ले और जमा करके आर्टरी से निकाल दे। और बेस्ट बात क्या है कि ह्यूमन पेशेंट के सेल्स से बनी है, तो इस वजह से कुछ एडवर्स इम्यून रिस्पॉन्स भी ट्रिगर नहीं होगा। अक्सर क्या होता है कि अगर आप बॉडी में कुछ फॉरेन पार्टिकल डालें तो उसको, उसके खिलाफ एक इम्यून रिस्पॉन्स ट्रिगर हो जाता है, तो इस केस में वो भी देखने नहीं मिलेगी। तो ये एक बहुत जबरदस्त एप्लीकेशन हो सकता है। दूसरा दोस्तों कह रहे हैं कि पोल्यूशन ट्रीटमेंट में स्पेशली आप देखें जो माइक्रोप्लास्टिक ओशंस में जमते जा रहे हैं तो उसको ये रिमूव करने में बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं, क्योंकि फ्यूचर में xenobots अगर आप देखें तो वो माइक्रोप्लास्टिक्स जो ओशंस में है उसको इसी प्रकार से वो कलेक्ट कर करके कर करके जमा करते जा सकते हैं और बड़ा बड़ा मास में कन्वर्ट कर सकते हैं, और फिर इस बड़े से प्लास्टिक को निकाला जाया जा सकता है ओशन से बड़ी आसानी से। बेस्ट बात क्या है, ये जीनोबॉट किसके सेल से बने हैं, तो फ्रॉग के सेल से बने हैं। फ्रॉग कौन सा फ्रॉग, African Clawed Frog या फिर Xenopus laevis, इसके सेल से बने हैं। तो ये लिविंग सेल्स जो स्टेम सेल्स हैं उनसे बने हैं, तो ये बायोडिग्रेडेबल हैं। तो इस प्रकार से ये ओशन में खुद पोल्यूशन नहीं करेंगे जब तक इनके जो सेल्स में, फैट्स में, प्रोटीन्स में एनर्जी है, वो एनर्जी जब तक रहेगी तब तक ये इस प्रकार से अपना काम करते रहेंगे, और एक टाइम बाद जब इसकी एनर्जी खत्म हो जाएगी उसके बाद ये काम करना बंद कर देंगे, और उसके बाद ये एक डेड स्किन सेल की तरह ओशन में पड़े रहेंगे जो कि बायोडिग्रेडेबल होंगे और फिर ओशन में समा जाएंगे। तो इस प्रकार से ये खुद भी पोल्यूशन ट्रिगर नहीं करेंगे। अक्सर क्या होता है, ओशन को साफ करने में इस वक्त जितनी भी टेक्नोलॉजी है वो खुद पोल्यूशन कॉजिंग है, उसमें फ्यूल लग रहा है, अलग अलग चीजें लग रही है, तो और पोल्यूशन ऐड कर दे रहे हैं कई बार ओशंस में, तो वो दिक्कत भी नहीं होगी। तो ये बहुत ही पोटेंशियल फ्यूचर एप्लीकेशन है। तो आइए आज का सवाल देख लेते हैं। तो with reference to xenobots which of the following statements are true, इनमें से कौन-कौन से स्टेटमेंट्स ट्रू हैं। स्टेटमेंट वन, इनका नाम African Clawed Frog के ऊपर किया गया है। Number two, they are non biodegradable. जल्दी से आंसर बताइए कमेंट सेक्शन में क्या है आंसर। तो I hope आप लोगों ने आंसर कर दिया है दोस्तों। तो आंसर अगर आप देखें तो स्टेटमेंट वन बिल्कुल सही है, they are named after African clawed frog, लेकिन ये बायोडिग्रेडेबल नेचर के हैं और इसीलिए पोल्यूशन में, पोल्यूशन अबेटमेंट में, पोल्यूशन ट्रीटमेंट में इनका बहुत जबरदस्त रोल माना जा रहा है। तो answer is A one only. तो दोस्तों आज की क्लास पसंद आई हो तो लाइक जरूर करी कीजिएगा, एंड Unacademy जब भी आए तो use the code KC10, अपने दोस्तों के साथ भी इस कोड को शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को भी शेयर करें, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। एंड Unacademy के इस चैनल Pathfinder को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों आपको बताना चाहूंगा, जब आप कोड KC10 for Subscription use करेंगे तो इससे आपको मेरी गाइडेंस मिलती है, हैंड होल्डिंग मिलती है एंड मेंटरशिप मिलती है। तो बस आप ये कोड इस्तेमाल करें, उसके बाद मुझसे संपर्क करें। तो जो गाइडेंस है that will cover all subjects of GS, essay and geography optional, and answer writing में भी आपको जो मदद चाहिए होगी वो मैं प्रोवाइड जरूर करूंगा। इसके सिवा आपको कहना चाहूंगा प्राइस हाइक की तारीख तय हो चुकी है, 9 दिसंबर को होने वाली है, एनुअल प्राइस हाइक है, तो उसके पहले ये आइडियल टाइम है Unacademy Subscription लेने का। आपको फ्री 3 मंथ्स एक्सटेंशन भी मिल रही है अगर आप अभी Unacademy Subscription लेते हैं। UPSC CSE Combat है तो संडे को होने वाला है, 4 करोड़ से ज़्यादा की स्कॉलरशिप है, तो इसका फायदा उठाएं, एनरोल करें, use the code KC10। Free test series है, जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इनका भी हिस्सा आप बन सकते हैं। इसके सिवा लोन के लिए भी हम आपको लोन भी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, फॉर्म फिल करें, KC10 code का इस्तेमाल करें और आपको लोन भी मिल जाएगी। इसके सिवा UPSC preparation में आइकनिक Subscription सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। One to one live mentoring भी होती है, स्टडी प्लानर मिलता है, मेंस क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस भी मिलती है इसमें आपको। इसके सिवा 2 साल की Subscription की प्लस की कॉस्ट है चौंसठ हज़ार आठ सौ रुपये, 2 साल की आइकनिक Subscription की कीमत है एक लाख चार हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये और 1 साल की ऑप्शनल Subscription की कीमत है चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये। ये सारी कीमतें तब हैं जब आप कोड KC10 का इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी वो कोड जिससे आपको मेंटरशिप भी मिलती है, गाइडेंस भी मेरी मिलती है। तो UPSC CSE बैचेस 8 तारीख से स्टार्ट होने वाले हैं, 8 दिसंबर। हिंदी इंग्लिश बाइलिंगुअल तीनों में अवेलेबल है, 1 साल 2 साल दोनों ही बैचेस आपको देखने मिलेंगे, तो इनका हिस्सा जरूर बने। Thank you so much for joining, have a great day and let's crack it.